Hello, welcome to my choice kitchen. जैसे कि आप सबको पता है, समर चल रहा है तो ऐसे में हम फलों के राजा आम को कैसे भूल सकते हैं। बाहर लॉकडाउन है, बाहर जा नहीं सकते, तो ऐसे में बच्चे कभी माज़ा, कभी स्लाइस, तो कभी फ्रूटी की डिमांड करते हैं। तो उसी पर्पज़ से मैंने घर में बनाई है mango frooti. तो आइए इसे स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है तीन से चार गिलास पानी, मतलब कि साढ़े सात सौ एम एल के आसपास, और एक कटोरी कच्ची आंबी और दो कटोरी इसके अंदर डालेंगे हम पका हुआ आम। आम भी जितनी ज़्यादा खट्टी होगी उतना ही टेस्ट ज़्यादा आएगा। बस अब हम इसको मिक्स कर देंगे और इसके अंदर हम डालेंगे आधा कटोरी चीनी। इसके बाद इसको मिक्स करके 10 से 15 मिनट के लिए ढककर मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। 10 से 15 मिनट के बाद देखिए आंबी और आम हमारे जो हैं अच्छे से पक गए हैं और इसके अंदर जो भीनी भीनी खुशबू है वो बड़ी अच्छी लगती है। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये आंबी कितने अच्छे से मैश हो रही है। देखिए, ये देखिए, बिल्कुल इजीली मैश हो रही है। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना, बस इसे ठंडा करना है और एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसका पेस्ट बना लेना है। देखिए मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया है, अब इसका पेस्ट बना लिया है। और अब एक जग में कुछ आइस क्यूब डालेंगे और थोड़ी सी आइस क्यूब डालेंगे हम अपने जूस के अंदर और सर्व करेंगे ठंडी ठंडी mango frooti. ये फ्रूटी आपको और आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है और अगर पसंद आए तो मेरी रेसिपी को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इन्जॉय करिए घर में बनी हुई mango frooti.